जय हिंद एवरीवन, क्विक रिवीजन सीरीज में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है यार। तो आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक है यार हीट एंड टेम्परेचर, जिसको हम 30 मिनट के अंदर ही बहुत ही प्यारे तरीके से कवर करने की कोशिश कर रहे होंगे। सारे पॉइंट्स मैं कोशिश करूंगा कवर करने की, अगर एक आध पॉइंट मिस होता है तो मेक श्योर आप जरूर उसको कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि वहां पर जो भी पॉइंट मिस होगा I will mention, ठीक है। बाकी सेम टॉपिक की हम लोग Practice Session भी आज करने वाले हैं at the rate nine P M पे। तो जो भी बच्चे आप अगर इस चीज़ों को रिवाइज कर रहे हो मेरे साथ, तो मेरे साथ ही उस चीज़ की प्रैक्टिस जरूर करिए, क्योंकि आप अगर रिवीजन के साथ साथ प्रैक्टिस करते चलते हो, ठीक है, थियरी के साथ साथ अगर प्रैक्टिस करते चलते हो, तो I don't think कि किसी भी तरीके की आपको प्रॉब्लम होगी, है ना। क्योंकि most of the students यार थियरी के ऊपर तो काम कर लेते हैं, लेकिन प्रैक्टिस के ऊपर काम नहीं कर पाते, गलतियों को नहीं ढूंढ पाते, तो वो आपको नहीं दोहरानी है ना, वो काम आपको नहीं करना है, आपको जस्ट पढ़ना है, उसके बाद उसके क्वेश्चंस लगाने। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगेन मैं बोल दे रहा हूँ, ठीक है। वहां से जाओ, क्लास में इनरोल करो, किसी भी तरीके की कोई वो नहीं है, सब कुछ फ्री ही है, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी आप सभी लोगों को पता होगा कि ये जैसे सेशन हम करते हैं, पूरी की पूरी सेशन की पीडीएफ आपको टेलीग्राम Rankers NTSE 2023 सर्च कर लेना, वहां पर पूरी की पूरी पीडीएफ हम डाल देते हैं। आपको रिवाइज करना हो, आप हो सकता है भाई कि आप वीडियो ना देख पाओ तो आप वहां से पीडीएफ भी एक्सेस कर सकते हो। तो दोनों अपॉर्चुनिटी आपके पास है, जिस तरीके से आप समझना चाहें आप समझ सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन के साथ। तो इंट्रोडक्शन हम हीट को ही समझने की कोशिश करेंगे कि हीट है क्या। तो हीट नो डाउट हर बच्चे को पता हो कि ये एनर्जी है, लेकिन किस तरीके की एनर्जी, हम किस एनर्जी को बोलेंगे कि वो हीट है। तो पहली चीज मैं बहुत ही अलग चीजों में समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लो दो बॉडी है मेरे पास, ठीक है। मान लो मैंने बोलिया कि ये हॉट है, ठीक है, हॉट है, और जैसे ही मैंने इसका क्या किया, कॉन्टेक्ट कराया किससे, कोल्ड बॉडी से। अभी हम टेम्परेचर की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि टेम्परेचर आगे आएगा। हॉट है कोल्ड है, तो हमें पता है भाई हॉट वाली क्या होती जाएगी, धीरे धीरे कोल्ड होती जाएगी, और जो कोल्ड वाली वो धीरे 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 थोड़ा बहुत टेम्परेचर उसका बढ़ता जाएगा और वो हॉट की तरफ बढ़ने लगेगा, है ना। थोड़ा बहुत I think observation आपने भी देखा होगा कि जो हॉट वाली है वो धीरे धीरे मूव करने लगेगी कोल्डनेस की तरफ, है ना, और ये वाली क्या करने लगेगी, धीरे धीरे वो मूव करने लगेगी हॉटनेस की तरफ। तो होता क्या है बेसिकली, हॉट वाली जो एनर्जी है वो क्या करती है, अपनी एनर्जी को ट्रांसफर करती है, और यही एनर्जी जो due to temperature difference transfer हो उसे ही हम क्या बोलते हैं, हीट, ठीक है। ट्रांसफरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी जो आपकी होती है किसके कारण, ड्यू टू टेम्परेचर डिफरेंस, वही क्या कहलाती है, आपकी हीट कहलाती है। क्लियर। तो हीट क्या है, एनर्जी है, यूनिट भी इसकी आप किसमें लोगे, जूल में लोगे। तो energy transferred from one body to another body due to temperature difference between them is called heat. I think बस इससे ज्यादा कोई जरूरत नहीं है इस पे। बाकी टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर एक अलग क्वांटिटी, हीट और टेम्परेचर में कंफ्यूज मत होना। टेम्परेचर आपकी डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस बताता है कि कितना हॉट है कितना कोल्ड है। लेकिन हीट क्या है कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी में कितनी एनर्जी ट्रांसफर हो रही है ड्यू टू टेम्परेचर डिफरेंस, वो क्या है आपकी हीट है। तो टेम्परेचर क्या है, सिंपली डिग्री ऑफ हॉटनेस या फिर कोल्डनेस की भाई कितना आपकी कोल्ड है बॉडी, कितना आपकी बॉडी हॉट है, ये कैसे आप पता लगाएंगे, तो वो पूरी की पूरी आप टेम्परेचर से पता लगाएंगे। इसकी यूनिट या तो आप डिग्री सेल्सियस में लेते हैं या तो आप केल्विन में लेते हैं, ठीक है, केल्विन में लेते हैं या फिर फारेनहाइट में लेते हैं। तो तीन आपके स्केल होते हैं, हम तीनों स्केल पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूं आपकी भाई कि किसी चीज का आप वेट लेते हैं, ठीक है, वेट लेते हो तो आप बोलते हो कि 10 न्यूटन। वैसे अगर टेम्परेचर बॉडी की हॉटनेस या कोल्डनेस आपको नापनी है तो आप टेम्परेचर का इन तीनों यूनिट का यूज करके आप बताते हैं कि कितनी बॉडी हॉट है, कितना हॉट है, ठीक है, कितना अमाउंट, समझ में आई बात। तो अमाउंट जब आप बताते हैं हॉटनेस या फिर कोल्डनेस की, तो that will be temperature of that body, clear. इसके बाद टेम्परेचर स्केल की बात करूं तो हम बेसिकली तीन चीजों का यूज करते हैं टेम्परेचर को बताने में। पहली चीज जो हमारी जो है वो क्या है भाई, सेल्सियस स्केल। दूसरी चीज जो हमारी वो क्या है, केल्विन स्केल, ठीक है। और तीसरी चीज क्या है हमारी, दैट इज फारेनहाइट स्केल. देखो वैल्यू आपकी किसी में नहीं बदलेगी, इस बात को अपने दिमाग में रखना, वैल्यू सेम रहती है, बस आपकी स्केल बदल जाती है। लाइक अगर मैं आपसे मास पूछूं किसी ऑब्जेक्ट का तो आप 10 ग्राम बोलेंगे, फिर हो सकता है कि उसको 10 ग्राम को आप ten to the power minus two K G भी बोल रहे हो, तो दोनों चीजें सेम है, बट आपको दिखाने का तरीका अलग है। तो वैसे ही टेम्परेचर स्केल भी आपकी सारी सेम होती है, डिफरेंट नहीं होती है, बस दिखाने का तरीका बदल जाता है कि सेल्सियस में अलग वैल्यूज आएंगी, केल्विन में अलग वैल्यूज आएंगी और फारेनहाइट में अलग वैल्यूज आएंगी। अब धीरे धीरे कोशिश करेंगे देखने की, ठीक है। तो एक ऑब्जर्वेशन जो हमें यहाँ से दिखती है दैट इज वो क्या कि भाई हम मेल्टिंग पॉइंट ऑफ वाटर जानते हैं। मेल्टिंग पॉइंट की बात करूं मैं, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ वाटर, इसके बेसिस पर ही हम सारी कन्वर्जन्स करते हैं, मेल्टिंग पॉइंट और दैट इज आपकी क्या होता है, दैट इज बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट या फिर बॉइलिंग पॉइंट जो होता है आपका, वो भी किसके लिए, आप वाटर के केस की बात करते हैं तो वो तीनों स्कूल में स्केल में कैसी होती है, रेफरेंस लेवल आपका वही होता है। सेल्सियस की बात करूं तो जीरो डिग्री पे फ्रीजिंग पॉइंट या फिर मेल्टिंग पॉइंट आप बोल सकते हैं। बॉइलिंग पॉइंट की बात करूं तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर, केल्विन की बात करूं तो दो सौ तिहत्तर डिग्री, दो सौ तिहत्तर केल्विन पर, या फिर ये बात करूं तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर। फारेनहाइट की बात करूं तो बत्तीस फारेनहाइट पर, और इसकी बात करूं तो आई थिंक दो सौ बारह फारेनहाइट आपका ये होता है। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पर सबसे जरूरी बात, ठीक है, सेल्सियस क्या है आपकी, दैट इज इसकी वैल्यू निगेटिव में भी हो सकती है, बट केल्विन की वैल्यूज ऑलवेज पॉजिटिव होगी। ये क्या हो सकती है, निगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है। तो ये दो वैल्यूज ऐसी है जो पॉजिटिव और निगेटिव दोनों हो सकती है, जबकि केल्विन की वैल्यू सिर्फ पॉजिटिव में ही आप दिखा सकते हो, वो निगेटिव में नहीं जा सकती। क्लियर।
चलो अब आगे बात करते हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ कन्वर्जन्स हैं, लाइक आपको अगर भाई सेल्सियस से उसमें जाना हुआ कन्वर्जन्स, ठीक है, मैं वो करवा के नहीं दिखाऊंगा, कन्वर्जन, कन्वर्जन है ना, कन्वर्जन, एक सेकेंड, इंग्लिश की भाई थोड़ी दिक्कत हो जाती है। कन्वर्जन है कि सेल्सियस से फारेनहाइट में जाना है तो ये फॉर्मूला, फारेनहाइट टू सेल्सियस ये फॉर्मूला, सेल्सियस टू केल्विन ये फॉर्मूला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ठीक है। सारे फॉर्मूले बेसिकली आपसे सेल्सियस टू केल्विन पूछ दिया जाएगा या फिर केल्विन टू सेल्सियस या फिर सेल्सियस टू फारेनहाइट। तो आप जिस तरीके के हैं आप सारे फॉर्मूला जरूर अपने दिमाग में रखिएगा और किस तरीके से निकलते हैं उसको भी हम बाद में लास्ट में मैं डिस्कस कर दूंगा जाते जाते। Absolute zero that is zero, जिसको एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर बोलते हैं उसकी कितनी वैल्यू होती है, दैट इज अगर मैं बात करूं केल्विन में तो केल्विन की absolute zero that is minimum possible value जो होगी वो जीरो होगी। और वाटर फ्रीजेस फ्रीजिंग पॉइंट 273 और बॉइलिंग पॉइंट 373। और सेंटीग्रेड में बात करूं तो 100 सेंटीग्रेड, 0 सेंटीग्रेड और माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड आपका होता है। फारेनहाइट में 212, 32 और कितना चार सौ उनहत्तर, उनसठ, ठीक है, ठीक है। चलो ये होगी फारेनहाइट में आपकी। अब बात करते हैं हीट कैपेसिटी की। देखो हीट कैपेसिटी क्या है, जैसे मैं कोई एक बॉडी है, ये पेन है, ठीक है, ये पेन है, मान लो मुझे इसका टेम्परेचर एक डिग्री से बढ़ाना है तो इसको मैं कितना अमाउंट ऑफ हीट दूं, कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी दूं। पहली बात कि मैं हीट दूंगा, क्यों? क्योंकि मैं एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में एनर्जी ट्रांसफर कर रहा हूं, जो एनर्जी ट्रांसफर करूंगा that will be your heat. तो मैं कितना हीट दूं उस बॉडी में कि उसका टेम्परेचर कित-, कितने से बढ़ गया, वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ गया। कंफ्यूज मत होना, अभी स्पेसिफिक हीट आएगा उसमें कंफ्यूज हो जाओगे आई थिंक, तो कंफ्यूज होने वाली बात मत करना कि कंफ्यूज हो जाओ, क्लियर। तो इसको दिखाते कैसे, मान लो कोई बॉडी है, इसका टेम्परेचर मुझे सिर्फ वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है तो मैं इसमें कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी दूंगा, क्यू, और यही क्यू क्या होता है, क्यू बराबर M into C into delta T, और डेल्टा टी क्या है, चेंज इन टेम्परेचर, और चेंज इन टेम्परेचर को आप क्या रखेंगे, वन डिग्री सेल्सियस, तब यहां से क्यू बराबर क्या आ जाएगा, एम सी आ जाएगा, क्लियर। और सी ही क्या है, हीट कैपेसिटी, सी ही क्या है, heat capacity of object, clear. इसे ही क्या बोलते हैं, हीट कैपेसिटी बोलते हैं, क्लियर। बहुत ही बढ़िया। इसके बाद अगर मैं बात करूं स्पेसिफिक हीट की, तो स्पेसिफिक हीट क्या है, स्पेसिफिक हीट में भी कोई डिफरेंस नहीं, बस यहां पर आपकी जो मास ऑफ बॉडी होगी वो यूनिट मास, मतलब कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी दें इस मास को, दैट इज अगर एक केजी का वन यूनिट मास है, एक केजी का मास है, ठीक है, तो कितना अमाउंट ऑफ टेम्परेचर, मतलब एक डिग्री सेल्सियस या फिर एक एक केल्विन से बढ़ाना है तो कितना अमाउंट ऑफ हीट इसको मैं दूं, वही क्या कहलाती है, स्पेसिफिक हीट कहलाती है, clear. Clear, which is Q is equal to M into S into delta T, और यहां से S क्या होती है, तो S is the specific heat capacity, specific heat capacity, clear.
चलो बहुत बढ़िया, आई थिंक इतनी बात अब आपको क्लियर हो गई होगी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या है और वो क्या है, यूनिट भी आपको दिख गई होगी, ठीक है। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ बिकॉज I know कि आपको ज़्यादा डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ें आप लोग पहले से पढ़े हुए हो। क्वेश्चन जब अगर ना समझ में तो क्वेश्चन सेशन, प्रैक्टिस सेशन जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर जब बताऊंगा तो ज़्यादा फील आएगी आपको, ठीक है, क्वेश्चंस के थ्रू। इसके बाद लेटेंट हीट की बात करूं तो लेटेंट हीट में देखो ध्यान से, अभी तक हम क्या कर रहे थे कि जब हीट दे रहे थे, दैट इज यहाँ पर आप देखेंगे तो हीट दे रहे थे तो हम किस में चेंज हो रहा था, हीट देने की वजह से टेम्परेचर में चेंज आ रहा था। किसमें चेंज आ रहा था, टेम्परेचर में चेंज आ रहा था कि भाई हमने हीट दिया बॉडी का टेम्परेचर चेंज कर दिया, हमने हीट दिया बॉडी का टेम्परेचर चेंज कर दिया। लेकिन अब क्या होगा भाई, अब आप हीट देंगे तो टेम्परेचर नहीं बदल रहा है, जबकि उसका स्टेट बदल जा रहा है, टेम्परेचर कांस्टेंट हो जा रहा है, स्टेट बदल जा रहा है। देखो कैसे, मैं अगर बोलूं कि क्यू अमाउंट ऑफ हीट मैंने किसी बॉडी पर दिया, क्यू अमाउंट ऑफ, ये मान लीजिए आइस है, ठीक है, मैंने क्यू अमाउंट ऑफ हीट दिया, ये आइस क्या हो गई, मेल्ट करके वाटर बन गई। अब देखो भाई आइस तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे थी, वाटर भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो टेम्परेचर हमारा नहीं बदला जबकि हमारा स्टेट बदल गया। तो वो अमाउंट ऑफ एनर्जी जो स्टेट कन्वर्जन में काम आए, स्टेट बदलने में काम आए, उसे ही क्या कहते हैं, लेटेंट हीट। और इसका फॉर्मूला होता है ये क्यू इंटू क्यू बराबर M into L which is latent heat, ठीक है। अब अगर आप फ्यूजन की बात करेंगे, दैट इज दो होते हैं लेटेंट हीट भी आपकी, एक होता है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और एक होता है लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। जब आप क्या करेंगे भाई, लिक्विड टू गैस आपकी जा रही होगी, liquid to gas phase change होगा तो वेपराइजेशन लेंगे। जब आइस टू वाटर आपकी आ रही होगी तो दैट विल बी फ्यूजन आप ले रहे होंगे, ठीक है। तो ये दोनों बातें हैं। चलो अब बात कर लेते हैं फेज कन्वर्जन की। तो भाई फेज आपको पता है कि सॉलिड होगा, सॉलिड से हम कहाँ जाते हैं, लिक्विड में जाते हैं, लिक्विड से कहाँ जाते हैं, गैस में जाते हैं। तो सॉलिड मान लीजिए मैंने सॉलिड में जी यहाँ से टेम्परेचर बढ़ाना शुरू किया, हीट देना शुरू किया, तो इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है। लेकिन आप फील करेंगे एक समय पे कि टेम्परेचर क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, जबकि उसका स्टेट क्या हो गया, चेंज हो गया। यहाँ पर देखेंगे तो ये क्या था, सॉलिड था, जबकि यहाँ पर आप देखेंगे तो ये किससे शुरू हो गया, लिक्विड से शुरू हो गया। इट मीन्स कि इस स्टेट में जितनी भी हम ये वाली एनर्जी, जितनी भी हीट, ये वाली हीट मैंने दी है, ये पूरी की पूरी हीट क्या है, लेटेंट हीट है। ये पूरी की पूरी हीट क्या है, लेटेंट हीट है। फिर यहाँ से जैसे ही जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे लिक्विड हुआ, फिर से हमारा टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा और कहाँ तक बढ़ेगा, सौ डिग्री सेंटीग्रेड, वाटर के केस में बता रहा हूं मैं, ठीक है। वाटर के केस में यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर लिक्विड रहेगा क्योंकि लिक्विड ही था। फिर इस केस में सौ डिग्री सेल्सियस पर ही ये क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। और आप फिर से अगर मैं बोलूं कि ये वाली हीट क्या थी, तो ये वाली हीट आप फिर से क्या बोल रहे होंगे कि ये वाली हीट भैया फिर से लेटेंट हीट ही थी। ये वाली हीट क्या थी, लेटेंट हीट थी। क्लियर। तो यहां से फिर इसके बाद क्या होगा, आगे और वेपराइज होता चला जाएगा, आपकी गैसियस फॉर्म में ही पूरी की पूरी कन्वर्जन होती चली जाएगी। क्लियर। तो ये हो गई आपकी पूरी की पूरी कहानी। मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, उतनी छोटे छोटे पॉइंट्स मैं नहीं बताऊंगा क्या होते हैं, ठीक है। आई थिंक उतनी आपको अब पता हो गई हो, इस लेवल पर आने के बाद तो पता ही हो गई हो।
ठीक है, चलो अब इसके बाद करते हैं ट्रांसफर ऑफ हीट के। तो ट्रांसफर ऑफ हीट क्या है भाई? देखो बेसिकली हम हीट ट्रांसफर, एनर्जी ट्रांसफर की बात कर रहे हैं कि जो ट्रांसफरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी वो किन किन तरीकों से ट्रांसफर हो सकती है एक बॉडी से दूसरे बॉडी तक। उसके तीन तरीके हैं। पहला तरीका है कंडक्शन, कन्वेक्शन या फिर रेडिएशन। तो एक एक करके समझते हैं कंडक्शन क्या है। तो conduction it is a process through which heat is transferred in solid. जब भी सॉलिड के, सॉलिड के अंदर जब भी हीट हम ट्रांसफर करते हैं तो वो पूरा का पूरा क्या कहलाता है, कंडक्शन। और इसमें क्या होना चाहिए, पहली बात कि डायरेक्ट कांटेक्ट होना चाहिए। पहली बात ध्यान रख लीजिएगा कि सॉलिड के अंदर हीट आप तभी ट्रांसफर कर सकते हैं जब वो डायरेक्ट कांटेक्ट में हो, ठीक है। चलो ट्रांसफर, जैसे आप लोहे को अगर देखेंगे, लोहे को ध्यान से देखेंगे, ठीक है, लोहे को अगर ध्यान से देखेंगे तो आप इस हीट, इस एंड पर क्या करें, हीट करें, तो ये वाला एंड भी क्या हो जाता है, हीट हो जाता है। इसका क्या मतलब है भाई, ये throughout the solid, throughout the solid transfer होती है एनर्जी आपकी, which is called as conduction. इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, कंडक्शन कहते हैं। The transfer of energy between different part of body from one one body to another in contact with its, है ना, कॉल्ड कंडक्शन। इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या होनी चाहिए भाई, ऑब्जेक्ट कांटेक्ट में होना चाहिए और टेम्परेचर डिफरेंस जरूर होना चाहिए, क्योंकि तभी अगर मान लो सेम टेम्परेचर यहाँ का भी होगा और सेम यहाँ का भी होगा तो किसी तरीके की हीट नहीं ट्रांसफर होगी। इसके बाद दूसरा प्रोसेस कन्वेक्शन। कन्वेक्शन क्या भाई, जब हीट आपकी दैट इज फ्लूइड में हो, जैसे आप मान लो इधर क्या कर रहे हो, यहाँ पर हीट कर रहे हैं नीचे और यहाँ पर पानी में हम बॉयल कर रहे हैं, तो ये जो आपकी गैस में जाती है, आपकी एयर के थ्रू जो आपकी गैस फ्लूइड होती है, देखो फ्लूइड क्या होती है भाई, फ्लूइड आपकी गैस भी होती है, फ्लूइड आपकी लिक्विड भी होती है। तो जब इन दोनों मीडियम्स के थ्रू आपकी हीट ट्रांसफर हो तो उसे कन्वेक्शन प्रोसेस बोलते हैं। और अगला दैट इज लास्ट रेडिएशन, जहां पर मीडियम की कोई जरूरत ना हो, मीडियम की कोई जरूरत है ही नहीं, without help of medium material like black body radiation का आपने सुना होगा नाम कि उसमें किसी भी तरीके की कोई भी, है ना, किसी भी तरीके की कोई मीडियम की जरूरत नहीं होती है। जब भी आप यहाँ पर देखेंगे तो ये रेडिएशन, कंडक्शन और कन्वेक्शन तीनों एग्जाम्पल आपको एक ही जगह दिख गए होंगे। तो तीनों बहुत ही बेसिक, इससे आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, सो बी रिलैक्स। अब लास्ट जाती है प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री। तो ध्यान से देखो, मान लो दो ऑब्जेक्ट है, मैंने इसको क्या कर दिया है, कॉन्टेक्ट में ला दिया, इसका टेम्परेचर मान लीजिए कि टी वन था, इसका टेम्परेचर क्या था, टी टू था। मैं बोलता हूं आपसे कि टी वन ज्यादा है टी टू से, मतलब भाई टेम्परेचर क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एनर्जी, मतलब जितना ज्यादा टेम्परेचर उतना ही ज्यादा उसके पास एनर्जी। तो आप सिंपल सी बात क्या बोलेंगे मेरे से भैया कि भैया ये काम करिए, ये वाला क्या करेगा, इसको एनर्जी देगा, है ना, हीट देगा, ठीक है, हीट देगा। तो देखो एक बात देखो, मैंने बोला कि भाई ये क्या कर रहे हैं, मान लो इनको ये क्या कर रहे हैं, क्यू अमाउंट ऑफ हीट निकाल रहे हैं, ठीक है, ये क्यू अमाउंट ऑफ हीट निकाल रहे हैं, तो ये कितना एब्जॉर्ब करेंगे, तो ये क्यू अमाउंट ऑफ ही एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे। भाई जितना तुम दोगे उतना ही तो मैं एब्जॉर्ब करूंगा, क्यों, क्योंकि दोनों क्या है, कॉन्टेक्ट में है, है ना, किसमें है, कॉन्टेक्ट में है। जितना अमाउंट ऑफ एनर्जी पहली बॉडी देगी उतना ही तो दूसरी एब्जॉर्ब करेगी। यहाँ से प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री कहता क्या भाई, एनर्जी कंजर्वेशन की बात करता है, बेसिकली एनर्जी कंजर्वेशन की ही बात करता है कि आपकी एनर्जी ना तो खत्म हो सकती है ना ही क्रिएट कर सकते हैं ड्यूरिंग प्रोसेस।
जितनी पहले निकली थी उतनी ही पहले जाएगी। तो बस प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री इतना ही कहता है कि जितना एनर्जी ये लॉस करेंगे उतना ही एनर्जी क्या करेंगे, गेन करेंगे। तो लॉस इन एनर्जी क्या होगा, Q बराबर, ठीक है, मास इनटू स्पेसिफिक हीट। अब देखो मान लो ये क्या हो गया भाई, चेंज करके पहले बहुत ज्यादा टेम्परेचर था टी वन, फिर बाद में दोनों जब इक्विलिब्रियम पर आ गए, जब दोनों का टेम्परेचर बराबर हो गया तब मान लो ये क्या था टी इक्विलिब्रियम, है ना। तो बोलेंगे भैया कि T one into T one minus T equilibrium, ये क्या हो गया चेंज इन टेम्परेचर, है ना। Q बराबर mass into specific into change in temperature लिखना होता था। अब इतना ही अमाउंट ऑफ एनर्जी ये गेन करेंगे तो Q बराबर मास इनटू स्पेसिफिक हीट इनका, ठीक है, मैंने अभी that is M one S one लिख लो, यहाँ एम टू एस टू लिख लो, यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई टी इक्विलिब्रियम ज्यादा होगा माइनस टी टू, बस ये आपका क्या होगा हीट, कि जितना हीट उन्होंने दिया, देखो ध्यान से, ये आपकी पहली बॉडी थी M one S one T one, ठीक है, और ये दूसरी बॉडी थी M two S two T two. अब ध्यान से देखो, मैंने बोला कि ये 50 डिग्री सेल्सियस था, ये कितना था 30 डिग्री सेल्सियस था। अब ध्यान से देखोगे तो ये क्या करेंगे भाई, एनर्जी इनको देंगे, मान लो क्यू अमाउंट ऑफ एनर्जी इन्होंने दिया और क्यू अमाउंट ऑफ एनर्जी इन्होंने एक्सेप्ट किया। मान लीजिए कि ये आके दोनों क्या हो गए भाई, ये आके 40 पर अटक गया, ये 40 पर हो गया और ये 10 डिग्री एक्सेप्ट करके ये भी 40 पर आ गए, ठीक है। तो मैं बोलूं कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी लूज करेंगे, तो बोलूंगा Q, और Q कितना होगा तो M one into S one. देखो चेंज इन टेम्परेचर लेना होता है तो वो सिर्फ पॉजिटिव क्वांटिटी होगी, तो जिसका लार्जर होगा पहले वो लिखोगे, जो लार्जर होगा फाइनल माइनस इक्विलिब्रियम पे कितना होगा 40, ये हो गया लॉस, ये क्या हो गया लॉस, और गेन कितना होगा तो Q गेन बराबर, Q गेन बराबर M two into S two. अब देखो इसमें फाइनल इक्विलिब्रियम कितना है 40 माइनस इनिशियल कितना था 30, तो 40 minus thirty which is equal to आपकी Q, और आपको पता है कि Q लॉस बराबर क्या होगा Q गेन, क्योंकि जितना वो देंगे उतना ही वो क्या करेंगे एक्सेप्ट कर रहे होंगे, यही प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री कहता है। बस इससे ज्यादा आपको कुछ ना समझना है, कुछ भी किसी भी तरीके की कोई कहानी नहीं समझनी है, बस ये रही पूरी की पूरी बात। आई थिंक आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ से दैट इज हमें कुछ एक्सपेंशंस भी पढ़ने होते हैं, दैट इज मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, ठीक है। एक्सपेंशंस कि अगर आप मान लीजिए कोई एल लेंथ का रॉड है, ठीक है, एल लेंथ का रॉड है यहाँ पर, और आप इसको मान लीजिए अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं, चेंज इन टेम्परेचर इसमें करते हैं डेल्टा टी से, ठीक है, डेल्टा टी से, और इसके पास एक अल्फा कॉफिशिएंट है, लीनियर एक्सपेंशन का कॉफिशिएंट है, तो मान लीजिए ये वैल्यू इसकी लेंथ बढ़ जाती है कितना, डेल्टा एल से, डेल्टा एल से। तो आई थिंक अब आपसे इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी कभी कि भाई चेंज इन लेंथ बताइए, अगर linear coefficient that is alpha क्या है, लीनियर कॉफिशिएंट है, ठीक है, linear coefficient of expansion, coefficient of expansion, ठीक है, एक्सपेंशन वो बताता है कितना आपकी एक्सपेंड होगी बॉडी, तो आप कैसे इसको बताएंगे। तो ये जस्ट आपके पास एक चेंज, एक फॉर्मूला आपके सामने इसके लिए भी आता है, that is वो आप ध्यान से देख लेंगे यहाँ पर, ठीक है, कि चेंज इन लेंथ आपको अगर निकालना है तो वो क्या होगा, है ना। चेंज इन लेंथ अगर आपको निकालना है या फिर अब कितनी लेंथ हो गई है आपके पास, अगर वो आपको निकालना हो तब आप कैसे निकालेंगे, जस्ट उसकी बात मैं करता हूँ। That is मैं बोलता हूँ, ठीक है, एक सेकेंड रुक जाओ, मैं बोलता हूँ कि आपकी अब वैल्यू कितनी होगी, एल नॉट हो गई है, ठीक है, पहले कितनी थी एल, तो अगर एल नॉट निकालनी है आपको वो क्या होगी, L into one plus alpha into delta T, कितना आपने चेंज किया है टेम्परेचर में, ये पहली वैल्यू, ठीक है। या फिर अगर आपको चेंज इन लेंथ निकालना है कि कितना लेंथ हमारा चेंज होगा, तो ये चेंज इन लेंथ क्या हो जाएगा, बराबर change in length will be L into alpha into delta T, ठीक है। तो ये आपकी चेंज इन लेंथ भी आ जाती है यहाँ से, ठीक है। Delta L by L is equal to alpha into delta T, और सेम आपकी वॉल्यूम के लिए भी होगी और सेम आपकी एरिया के लिए होगी। एरिया के लिए भी होगी भाई, अगर कोई स्क्वायर प्लेट लिया होगा तो आपको दोनों तरफ से लेंथ बढ़ेगी, इधर से भी बढ़ेगी और इधर से भी बढ़ेगी। तो यहाँ पर चेंज इन एरिया आएगा, तो चेंज इन एरिया क्या आ जाएगा भाई, A into beta into delta T. Beta क्या है, एरियल एक्सपेंशन, और सेम that is आपके पास अगर वॉल्यूम का हो, कोई क्यूब अगर आप लेते हैं तो हर साइड से आपकी साइड की लेंथ बढ़ रही होगी, है ना, हर साइड से आपकी लेंथ बढ़ रही होगी। देखो मैं जल्दी जल्दी क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जरूरी है जानना कि आपको, ठीक है। तो यहाँ पर that is क्या होता है, गामा, that is आपका वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन, ठीक है, वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन कॉफिशिएंट, ठीक है। और यहाँ पर अगर आपसे चेंज इन वॉल्यूम निकालना हो तो V into gamma into delta T, ये होती है वैल्यू। या फिर अगर फाइनल कितना होगा तो that's will be, that is V, V at T, T temperature पे V into one plus gamma into delta T, ठीक है। तो सारे फॉर्मूले सेम है बेसिकली, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो V T minus delta V क्या था भाई, V T minus we, है ना, यही आप पुट कर देंगे यहाँ पर तो सेम ऊपर वाली इक्वेशन आ जाएगी। और इसमें भी आप वही काम कर दें कि डेल्टा ए क्या है भाई, ए टी माइनस ए, है ना, ए कि इनिशियली कितना था फाइनल कितना था, चेंज निकल जाएगा। और यही आप पुट करेंगे तो आपको ये वाला फॉर्मूला मिल जाएगा कि ए टी बराबर A into one plus beta delta T, है ना। तो दोनों चीजें आपको सेम मिल रही होंगी। तो ये हो गई पूरी की पूरी एक्सपेंशन। I think इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी और इससे ज्यादा इसमें कुछ पूछा भी नहीं जाएगा आपसे, ठीक है। और कुछ अगर रह जाता है तो हम लोग प्रैक्टिस सेशन में उसको जरूर देखने की कोशिश करेंगे। आपको लिंक बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो मेक श्योर आप जरूर उस सेशन को ज्वाइन करिए और जो भी डाउट्स हो तो वो मेरे से पर्सनली वन टू वन वहां पर क्लियर करिए, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, that is practice session में आज ही, और जो भी डाउट्स हो फटाफट आप वहां पर क्लियर कर लेना। Thank you so much.